मेरे YouTube channel में आप सबका स्वागत है। मैं बोर्ड पर आने वाले प्रश्नों की जो स्टाइल है उस आधार पर मैं आप लोगों को बहुत सारा प्रश्न बताऊंगा और मेरी यह एक सीरीज़ हो गया है। अगर आप मेरा पिछला वीडियो नहीं देखे हैं तो ज़रूर देखिए ताकि आपको अच्छे से मार्गदर्शन मिल सके। यदि आप लोग मेरे चैनल में नए हैं तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, और अगर पहले से देखते रहे हैं तो आपको अच्छा लगता है तो आप ज़रूर शेयर कीजिए अपने मित्रों को, अपने भाइयों को, जिससे कि सबको इसका लाभ मिल सके। तो चलिए मैं ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन के सीरीज़ में आगे बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सा व्यंजक बहुपद नहीं है, इस बात को ध्यान में रखें, यहाँ पे नहीं है की बात कही जा रही है। दो पॉइंट ऐसा बताता हूँ जिसको कि आप देखते ही समझ जाएंगे। हमारा जो बहुपद में चर पद होता है x, उसका अगर घात ऋणात्मक घात हो, जैसे कि x का घात माइनस थ्री हो, तब वह क्या हो जाएगा, बहुपद नहीं होगा। यदि x वर्गमूल में हो और वह पूर्ण वर्ग न हो, पूर्ण वर्ग नहीं होना चाहिए, तब भी यह बहुपद नहीं होता है। x का घात बटे में हो, तो इस तरह से देखने के लिए सीख गए, माने इसका क्या हो गया, बहुपद नहीं है का पहचान हो गया। तो इस तरह से इसमें देख रहे हैं कि सी नंबर जो है बहुपद नहीं है होगा। अब आते हैं टू एक्स प्लस फाइव एवं थ्री एक्स माइनस टू का योग ज्ञात करना। बहुत ही सरल है, आप जैसा योग पहले करते आए हैं इसमें वैसा ही करना है, घबराने की जरूरत नहीं है। माइनस टू क्या करना है, योग करना है सीधा यहाँ पे ध्यान, तो क्या हो जाएगा, पाँच में से दो गया तो तीन हो गया, ठीक है, और तीन एक्स और दो एक्स कितना हो गया, पाँच एक्स, ये इसका आंसर हो गया। यदि पी एक्स बराबर x square plus three x plus two, x square plus three x plus two, तो पी थ्री निकालना है। ये पी एक्स का वैल्यू था, पहले भी ऐसा क्वेश्चन कर चुके हो, बहुत ही सरल। देखिए थ्री का square plus three into three, ठीक है, प्लस टू कितना हो गया, तीन तिया नौ धन नौ धन दो बराबर नौ नौ अट्ठारह और दो बीस। कौन सा आंसर हो जाएगा, ये वाला, ठीक है। इसी तरह से हम लोग फोर्टीन नंबर में चलते हैं। देखो पी वन का वैल्यू ज्ञात करना है, किसका, पी वन का। मैं डायरेक्ट यहाँ से यूज कर रहा हूँ। देखो P one equal to six into one का square minus five into one plus one, यही हो गया। तो ये कितना हो जाएगा, six minus five plus one, यानी कि one plus one equal to two. इसका आंसर क्या आ गया हमारा, टू आ गया। यहाँ पर देखिए पी एक्स का वैल्यू दिया हुआ है यहाँ पर, और हमको पी टू ज्ञात करना है, तो हम ले लेते हैं two x square minus three x plus six. इसको सॉल्व कैसे करेंगे, यहाँ पे एक्स के जगह पे टू रखेंगे, टू इंटू टू का square minus three into two प्लस सिक्स हो गया, तो ये दो दूनी चार दूनी आठ हो गया, माइनस तीन दूनी छः हो गया, धन छः हो गया, ये तो कैंसिल हो गया, ये दोनों plus six minus six zero हो गया। यहाँ पर आता है एट, एट इसका आंसर आता है, सी में एट है, ये इसका आंसर होगा। उसके बाद दिया हुआ है देखिए शून्यकों का योग, योगफल का सूत्र क्या होता है, माइनस बी अपॉन ए होता है। यहाँ पर जब कुछ नहीं है तो यहाँ वन ले लेते हैं, ये ए के जगह पे है, यहाँ पे बी के जगह पे क्या है, माइनस फाइव है देखो, और सी के जगह पे क्या है, सिक्स है, C equal to six, B equal to minus five. इस तरह से आप यहीं पे सोच सकते हैं, ये मैं सोचने का तरीका बता रहा हूँ, ठीक है। यहीं पे सोच करके आप यहाँ पे ले आ करके लिख सकते हैं, माइनस का माइनस लिखे, माइनस फाइव लिखे, और ए के जगह पे कुछ नहीं है, वन है, तो ये क्या आ गया, इसका आंसर फाइव आ गया, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। पी एक्स का वैल्यू ये दिया हुआ है, इसका शून्यक क्या होगा, ठीक है, शून्यक क्या होता है आप लोगों को पता है, ठीक है, जो उसको शून्य कर देते हैं।
इस तरह से आप
यहाँ पे देखिए x square minus three x minus four, यानी कि इसमें एक्स का मान को रखेंगे और क्या रखेंगे कि इसका वैल्यू क्या हो जाए, जीरो हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए दो तीन चीज़ें हैं, one two minus two one, इसलिए इसी को वन और टू को रख करके भी देख सकते हैं। तो जैसे यहाँ पे हम लोग इस बात को भी केयर करना, देखो यहाँ पे ये दो पार्ट माइनस है, अगर माइनस ये और भी माइनस ये आया तो ये क्या हो जाएगा, इसका मान ज़्यादा हो जाएंगे लगभग लगभग, इसलिए क्या करते हैं यहाँ पर वन को लेकर के एक बार रख के देख लेते हैं। तो वन में क्या हो जाता है, ये वन हो जाएगा, माइनस ये थ्री हो जाएगा, माइनस फोर हो गया, देखो ये ज़्यादा हो गया ना, ये माइनस सेवन और वन माइनस सिक्स आ गया, ठीक है, माइनस सिक्स आया ये, जो कि हमको नहीं चाहिए, शून्य शून्य के माने शून्य करने वाला। अब आते हैं माइनस वन कर देते हैं, माइनस वन का square minus three minus one minus four, ये देखो माइनस और माइनस इन दोनों का क्या हो जाएगा, प्लस थ्री हो जाएगा, और एक का वर्ग क्या होता है, एक होता है, तीन और एक चार, यानी चार बराबर शून्य, यही इसका आंसर हुआ। कौन सा आंसर हुआ, x equal to minus one. इसी तरह से यहाँ पे देखिए यदि पी एक्स बराबर टू एक्स माइनस ए है का भाजक, माने कि इसको पूरा पूरा कौन भाग देता है, एक्स प्लस ए भाग देता है। अगर ऐसा होता है तो शेषफल क्या बचेगा, तो ये शेषफल प्रमेय का उपयोग करेंगे, x plus a equal to zero, x equal to minus a, इसका उपयोग कर लेंगे यहाँ पर, two minus a minus a minus two a minus a equal to minus three a, ये इसका आंसर हो गया। तो इसका शेषफल क्या हो जाएगा, माइनस थ्री हो जाएगा। आई बात समझ में, बहुत ही सरल है, इत्मीनान से देखो एक दो बार आराम से समझ में आ जाएगा, ठीक। रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए वाले ऐसे भी प्रश्न आएंगे आप लोगों के, पांच प्रश्न, तो उसके लिए भी थोड़ा सा अभ्यास कर लेना चाहिए, जिससे कि आप लोगों को अभ्यास अगर आप बढ़ाएंगे, कुछ क्वेश्चन ऐसा ही लेते रहेंगे तो आप जो पढ़े रहेंगे उसी में से आएगा हंड्रेड। द्विघातीय बहुपद के अधिकतम शून्यक होते हैं। आप लोगों को मालूम है जैसे कि a x square plus b x plus c, ये द्विघात वाला होता है जिसका मैक्सिमम घात दो होता है, वो द्विघाती होता है। और आप लोग जान रहे हैं कि x का घात दो है मैक्सिमम, तो वहाँ पे शून्यक भी मैक्सिमम कितने हो जाएंगे, दो हो जाएंगे। इस बात को ध्यान में रखिएगा, है ना। बहुपद ये हो गया x square minus x plus one को x प्लस वन से भाग देने पर शेषफल क्या बचेगा। यहाँ पे अभी अभी बताया था मैं, x प्लस वन से भाग देते हैं, इसका मतलब क्या हुआ, x equal to minus one हुआ। और यहाँ पे रख दीजिए माइनस वन का स्क्वायर माइनस माइनस वन और यहाँ पे प्लस वन, तो ये क्या हो जाएगा, माइनस वन का स्क्वायर माने वन हो गया और ये माइनस माइनस प्लस वन हो गया और यहाँ पे प्लस वन हो गया, यानी कि क्या मिला हमको, थ्री मिला। तो इसका शेषफल क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। इस बात को ध्यान में रखिएगा थोड़ा सा प्लस माइनस करने में। यदि किसी बहुपद एफ एक्स को x माइनस ए से भाग दिया जाए तो शेषफल क्या हो जाएगा। सिंपल सी बात है, x minus a equal to zero करेंगे, x का वैल्यू क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पर ये पूर्ण, अगर ये क्वेश्चन को मैं पूर्ण नहीं मान रहा हूँ, फिर भी अगर इसका ए हुआ तो शेषफल ए ही लिख देना, इसमें और कुछ है ही नहीं। उसके अलावा देखिए यहाँ पर पी एक्स इक्वल टू ये दिया हुआ है और क्या चाहिए, पी माइनस वन। बहुत ही सिंपल सी बात है, यहाँ पे लिखते जाते हैं, देखिए आंसर आ जाएगा थ्री माइनस वन का पावर फोर माइनस माइनस वन का power three plus thirteen to minus one और फिर ये माइनस वन। इसको हल करना है, एक का घात चार हो चाहे पाँच हो, आंसर तो एक ही आना है। ठीक है, लेकिन यहाँ पे ये ध्यान रखना है कि माइनस वन है इसलिए यहाँ पे समघात होने से ये क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो ये हो गया थ्री। यहाँ पर विषम घात होने से इसका माइनस होगा और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, इसका मतलब आ जाएगा प्लस वन। और यहाँ पे थर्टी जो है माइनस वन से हुआ है तो ये माइनस थर्टी होगा और ये माइनस वन है। यहाँ पे कुल मिला के पॉजिटिव चार है और ये कितना हो गया, थर्टी वन है, देखो यहाँ से यहाँ तक। ठीक है, तो माइनस थर्टी वन और ये प्लस फोर है, तो इकतीस में से चार कम कर दिया जाए, ठीक है, कितना हो जाएगा, सत्ताईस, माइनस सत्ताईस, माइनस ट्वेंटी सेवन इसका आंसर आएगा। तो यहाँ पे लिख देंगे माइनस ट्वेंटी सेवन। अब देखिए एक्स स्क्वायर माइनस सिक्सटीन को एक्स प्लस फोर से भाग दिया जाए, इसका मतलब सीधी सी बात है x plus four equal to zero करना है सीधा सीधा। इसका मतलब क्या हुआ, x का वैल्यू माइनस फोर, ये भी आना चाहिए डायरेक्ट वाला में, ये तो मैं करके बता रहा हूँ आप लोगों को, डायरेक्ट आना चाहिए x equal to minus four लेना है बोल के। और फिर यहाँ पे रख दो एक्स स्क्वायर माइनस सिक्सटीन में क्या हो गया, माइनस फोर का स्क्वायर माइनस सिक्सटीन, ये हो जाएगा sixteen minus sixteen equal to zero. ठीक है, तो इस पर शेषफल क्या बचा, जीरो बचा। ठीक, इसका योगफल ज्ञात करो, दोनों को जोड़ना है सामान्य, x plus x equal to two x और three plus four equal to seven.
तो इस तरह से टू एक्स प्लस सेवन हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है। X का गुणांक कितना है, x का गुणांक, ये x है हमारा, इसके साथ जो रहता है इसको बोलते हैं गुणांक, ये हो गया थ्री। शून्यकों की संख्या, फिर वही बात आ गई, यहाँ पे अगर घात दो है तो यहाँ पे शून्यकों की संख्या कितनी हो जाएगी, दो हो जाएगी, ठीक है। कि शून्यकों का गुणनफल, अभी तक बहुत सारा योगफल का पढ़ लिए, अब गुणनफल को देखते हैं थोड़ा सा। X square plus b x plus c इस रूप में हमारा समीकरण हो तो गुणनफल होता है सी अपान ए, ध्यान में रखना। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी अपान ए ही होगा। बहुपद के शून्यकों का योगफल, योगफल का सूत्र मालूम है माइनस बी अपान ए, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, बी के जगह पे ये है और ए के जगह पे वन है यहाँ पर, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, माइनस टेन अपान वन, ये आंसर होगा। आई बात समझ में? तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस टेन अपान वन, यानी कि माइनस टेन ही लिख सकते हैं, खाली माइनस टेन भी लिखेंगे आंसर तो भी चलेगा, ठीक है। यहाँ पर आता है बहुपद x square plus x minus twelve के शून्यकों का गुणनफल। गुणनफल माने होता है सी अपान ए, और सी का वैल्यू कितना है माइनस ट्वेल्व, और ए का वैल्यू कितना है वन जैसा दिख रहा है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, माइनस ट्वेल्व भी आ जाएगा। ऐसे डायरेक्ट भी लिखने से चलता है ना, ऊपर में ये बटे में करके बताए हैं, इसमें डायरेक्ट में। और यहाँ पे देखिए five x plus two three x minus two का योगफल, सिंपल सी बात है, यहाँ पे देख लीजिए ऐसा लिख लेना है एक बार, और ये मन में कर सकते हो तो और अच्छी बात है। ये थ्री एक्स माइनस टू का योगफल याद करना है सीधा सीधा, पाँच तीन आठ एक्स और ये दो में दो गया जीरो, ठीक है। तो यानी क्या जाएगा आंसर एट एक्स, ये हो गया। तो इस तरह से आप लोग बहुत अच्छे से देखिए और ऐसे ही देखते रहिए। धन्यवाद।